दोलपूर शेहर के सरानी खेड़ा बजार से इस समय बड़ी खबर आ रहे एक खबर रात करीब आठ बजे की यह बताया जा रहा है कि यहां करीब एक दर्जन बदमासों ने सराब ठीकिके सेल्समेन और उसके साती के साथ मार पीट की है और उससे नगदी को चीना है इसमें से सेल्समेन और उसके साथी को चोट आई है गटना को लेकर पीरत पक्ष की ओर से सदर थाना धौलपुर को मुकदमा दर्ज करने के लिए लिखत तहरी दी गई है बिनोद कुमार पुत्र नरिंदर सींग सेल्समेन ठेका सरानी धौलपुर की ओर से दी गई तहरीर में बताया ग हो है अपने ठेकिदार को देने जा रहा था और इस समय उसका साथी राजपाल पुत्र भोगिराम निवासी मजह हुआ दोल पुर जाने के लिए ठेके के बाहर सटल डालकर जैसे ही बाहर निकले तो ठेके के बगल में दीवार के सारे कुछ लोग खड़े थे दीवार के सार खड़े लोगों ने हाथ में लगे बैग कोछी नहीं कोशिस की जब इसका बिरोद किया तो राजपाल के ऊपर कट्टा तान लिया गपरा कर चलान ले लगे तो उनके अन्य आठ दस ब्यक्ति आ गए उन्होंने लाठी ड़न्नों से हमला किया और मेरे और मेरे साथी के बासी सरानी एवं उसका छोटा भाई पिंटू है जिसके आत्म कट्टा था फीड़ी पक्षी ओर से मामले में मुकतम अदर्शकर कानुन कारवाई करने की मांग की गई है वहीं सूत्र बताते हैं कि यह केस लूट का मामला नहीं है बलकि आप उसी बेवाद का मामला है बता जिसका कारण कोई पुरानी रंजिस बताए दा रहा है पुलिस मामले की जांच कर रही है पुश्ट टाइम मैं दौर्बर जाने के तियार रिकाता कैस में की इसी जी से चोगान के रिड़के अरेंडर सचिन और नरेंडर और उनके साथ अन्य गसलोग आए थे कैस कितना था कैस कम से कम एक लाग हमने लगा लिया दस बीस जारों के और बच्छा था एक सवाला के संतिंग था कितने लोग थे चार जन तो यह थो कम से कम दस लोग इनके साथ में थे त्टी